इंदनाइडल 12 से लोगों के बीच मशूर हुए पवंदीप राजन और अरुनिता कांजीलाल इंदनों सुर्ख्यों में हैं बता दें कि दोनों की जोड़ी को फैंस खुब पसंद करते हैं दोनों की डेटिंग की खबरे सोशल मीडिया पर सामने आती रहती हैं एक बार अरुनिता और पवंदीप की शादे की फेक तस्वीरें इंटरनेट पर खुब वाइरल हुई थी आपको बता दें कि अभी तक पवंदीप और अरुनिता ने अपने रिष्टे पर चुपपी फाद रखी है इंडिन आइडल के मंच पर अपनी दंदार रुहानी आवास के साथ साथ अपनी सेजलिंग के मेस्टरी को लेकर मशूर हुए पवंदीप और अरुनिता आयदन किसी ने किसी वज़ा से चर्चा में बने रहते हैं इंडिन आइडल के सेट पर पंपा दोस्ती इन दोनों के बीच आज भी कायम है पवंदीप राजन और अरुनिता कांजी लाल की अब लोटरी लग गई है दोनों को एक बड़े बैनर तरे काम करने का मौका मिला है दरसल सोचल मीडिया पर कुछ फोटोस सामने आए है इन फोटोस में पवंदीप और अरुनिता म्यूजिक कंपोजर सलीम मर्चिंट के साथ नज़र आ रहे हैं दोनों सिंगर सलीम जी के साथ काम करने वा रहे हैं इनका न्यू सोंग जल्द ही आने वा रहे है इस फोटो में आप देख सकते हैं कि पवंदीप राजन और अरुनिता कांजिलाल सलीम मर्चिंट के साथ मुस्कुराते वे दिख रहे हैं इसके साथ ये एक फोटो में पूरी टीम साथ में नज़र आ रही है अब देखना ये होगा कि दोनों का म्यूजिक विडियो आ रहा है या सिर्फ अपनी आवास देंगे अभी तक इसके कोई जानकारी सामने नहीं आई है सलीम मर्चिंट ने अपने इंस्टेग्राम पर फोटो शेयर करते वे लिखा सलीम ने इतना बता दिया है कि दोनों लव सौंग आ रहे है इतना ही नहीं दोनों के साथ काम करके सलीम जी भी बेहत खुश है हालक इनका ये सौंग कब आएगा इसके कोई जानकारी नहीं दी गई है मगर ये जरूर कहा जा सकता है कि पवंदीप और अरुनिता ने एक बड़ी उरान भरने की जरूर कोशिश की है दोनों म्यूजिक के दुनिया में नाम कमाने में जुटके हैं आपको बता दे पवंदीप नाजन और अरुनिता कांजी लाल के जिगलबंदी के सभी मूरीद है दोनों जब साथ में माइक लेकर मंच पर दिखते हैं तो शोर मचने लगता है इन दनों दोनों लगतार देश-विदेश में कॉंसर्ट कर रहे हैं दोनों को सुनने के लिए खूब भी रिखता होती है पवंदीप और अरुनिता सिंगिन की दुनिया में खूब वावाई भी लूट रहे है पवंदीप ने बॉलवुड में म्यूजिक कंपोजर के रूप में डेब्यू भी कर लिया है फिलहाल इस वीडियो में इतना ही आप देखते हैं यो वोल्फ को जाद जादे हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर कर दे साथ हमारे फेस्बुक पेज को भी लाइक कर दे वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया